हेलो दोस्त गुड मॉर्निंग स्वागत है मेरा यूटूब चैनल में आज मैं आपको बताने जा रहा हूं अब रासन टेस्ट ऑप एग्रिगेट का अब रासन टेस्ट कैसे करते हैं आज मैं उसके बारे में बताने जा रहा हूं तो आप पूरे वीडियो देखिए तो आज अच्छी टरीके से इसके डेटील के बारे में घानेंगे यह टेस्ट कैसे करते हैं यह आप जो देख रहे हैं यह मसीन लॉस एंजलेस मसीन आने इसी में हाँ टेस्न करेंगे हम vocals मशीन के बारे में मैं अब बताने जा रहाwr garant देखिए इसका कितना है यह इंटर्नल राया 700 mm है और इसकी लेंद्ध जो है वो 500 mm है इंसाइड लेंद्ध है ठीक है यह राउंड शेप में होता है ठीक है माकी इसका कोड है तरीश यासी पाट फोर आप उसमें जाके देख सकते हैं इस मसीन के बारे में पूरे डिटेल्स में दिया हुआ है हम यहाँ पर 20 mm का टेस्टिंग करने वाले हैं तो आप देख सकते हो इसमें हमने 11 गोलेड डाले हैं ठीक है इससे वेट लेने पर लिए हमने इसको सिविंग किया था 20 mm से पास किया था सारे 12 mm पर लिया था ठीक है उसमें लिया था 25 ग्राम तो इस सारे बारे से लेकर 10 mm तक पास कि जी हमने ले लिया टोटल सेंपल ठीक है हमने हमने सेंपल भी डाल दिया पांच किजी बीस से पास करवाते हैं सारे 12 पर रिटेन करते हैं उसमें लेते हैं फिर टोटल पांच और राउंज जो है हम इसमें से घुमाएंगे उसके बाद जो इसमें से क्रस होगा फिर उस क्रस को हम क्या करेंगे वेट करेंगे पहले उसको सीविंग करेंगे कितना चलते हैं पहले हम इसको घुमाते हैं उसके बाद आगे आपको बताएंगे कि क्रस होनी के बाद कौन सा सीविंग इसमें हम यूज करेंगे तो यहां पर रोटेटिंग अब पूरा नट जो है इसका जो ढककन कबर है इसको हम पहले टाइट कर लेंगा अची तरीके से उसके बाद स्टार्ट करेंगे तो अब यह टाइट हो गया अब हम यहां पर क्या करेंगा स्टार्ट कर दिया हमने अब हमारा मसीन स्टार्ट हो गया इस मसीन के बारे में डेटेल हम बताएंगे आगे कितनी इस्पीड होनी चाहिए कितना राउंड घुमनी चाहिए खौन को सब्सक्राइब होता है इस आई जेस में आपको आगे बताने वाला है यह रोटेशन स्टार्ट हो किया और इसके पास में यह रोटेशन नोट होता है कि कितना रोटेशन हो चुआ देखें भी 14 चल रहा है यहां पर रोटेशन नूट होता है इसमें से यह नितर लगा हुआ है रोटेशन नितर अब देखिए हमारा 500 कम्प्लीट हो गया हो गया अब 100 कम्प्लीट होने के बाद हमने क्या किया सेंपल को बाहर निकाल लिया अब इसको हम क्या करेंगे 1.7 mm सीव से जो है हम इसमें से सीविंग करेंगे देखेंगे लग चानने के बाद कितना सेंपल करस हुआ है वो 1.7 mm से जो पास हो गया है उसका हम वेट कर लेंगे और टो जो है वो तीस परसेंट से ज़्यादा नहीं होना चाहिए गार्मली ठीक है यहां सीविंग कर रहे हैं देखते कितना बेट आता है और रिजल्ट क्या आएगा आगे जो है झाल झाल यह हमारा 2386 part 4 कोड़ जिसके बारे में मसीन के बारे में टेस्टिंग प्रोसेजर के बारे में लब इस टेस्टिंग के रिगार्टिंग जितने भी प्रोसेजर या एक्रूम्पेंट से यूज होता है तो आप देखें तो इसमें जो हम आइरन के गोले यूज करते थे वह कितना होना चाहिए 48 mm का डाया का होता है और 390 से 445 ग्राम तक उसका वेट होता है ठीक है इसका रिवल्यूशन जो आपको मैंने बताता है 2233 रिवल्यूशन पर मिनट ए, बी, सी, दी के लिए और 500 रिवल्यूशन होना चाहिए हमारा जो यह 20 mm है यह हमारा बी ग्रेड में है ठीक है उसके लाबा इसको हम डाया भी करते हैं एक सो पांस करने से पहले एक सो पांस लेकर एक सो दस ड्री सलसिय तक नॉर्मली चार से पांच गंड़ा तक रखते हैं ठीक है उसके बाद ही हम सेंपल को यूज करते हैं ख्रसिंग के लिए ठीक है तो ही हमारा कोड है इसमें से 10 mm के लिए भी दिया हुआ है कैसे टेस्ट करना है 20 mm के लिए 20 mm के लिए 20 mm से उपर के लिए इस कोड में सारे चेस्टिंग के बारे में दिया हुआ है तो दोस्तों यह हमारा फाइनली रिए आ गया देखिए सीविंग होने के बाद हमारा जो सेंपल आया था वह 116.5 आया था ठीक है और टोटल हमने सेंपल कितना लिए था 5000 तो टोटल हमारा जो रिजल्ट आया वह कितना आया 23.33 परसेंट जो के हमारा 30 से कम है तो हमारा ठीक भी रखा है सीव कौन-कौन सा यूज करना है कितना रिवल्यूसन होना है कितना स्वेयर डालना है इस हारे स्मिली मैंने नोट कर रखा है वैसे आप इस कोड में भी आप जाके आप चेक कर सकते हो ठीक है आपको यदि मेरे वीडियो अच्छा लगे तो सब्सक्राइब जरू किजिएगा और भी आगे मैं आपको कशक सलाइन के मेटरियल के टेस्टिंग के बारे हम आपको मैं अच्छे से बताऊंगा ठीक है तो थैंक यू दोस्त